तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप किस तरीके से डिजिटल सेवा पोर्टल के माध्यम से pan card apply कर सकते हैं। काफ़ी लोगों को परेशानी होती है कि pan card का वो फॉर्म तो प्रॉपर फिल कर देते हैं, लेकिन उसके अंदर वो जब फोटोग्राफ्स को या फिर सिग्नेचर को अपलोड करने की कोशिश करते हैं तो वहाँ पर उस साइज़ को सेटअप नहीं कर पाते। तो आज मैं आपको ऐसा तरीका बताने वाला हूँ कि जिसके माध्यम से आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी, आपको केवल अपना फॉर्म अपलोड करना है और उसी फॉर्म से आप डायरेक्टली अपने फोटोग्राफ्स को और अपने सिग्नेचर को आसानी से पिक कर सकते हैं।
तो दोस्तों, pan card को अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको अपने डिजिटल सेवा पोर्टल पर आ जाना है और यहाँ से आपको सर्विसेज पर क्लिक करना है। सर्विसेज पर क्लिक करने के बाद यहाँ ऊपर की तरफ आपको सर्च का एक ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है pan card. जैसे आप pan card यहाँ पर टाइप करेंगे तो आप देख सकते हैं आपको पहला ऑप्शन दिखाई देगा यूटीआई pan card सर्विस का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको क्लिक here का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एक बार लॉगिन करना पड़ेगा, तो मैं इसे फटाफट लॉगिन कर लेता हूँ। दोस्तों, जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने इस तरीके की एक नोटिफिकेशन आएगी और इसमें आपके पास आपके मोबाइल नंबर पर और आपकी ईमेल आईडी पर एक ओटीपी भेजा जाएगा और उस ओटीपी के बिना आप इसे लॉगिन नहीं कर सकते। तो यहाँ पर आपको ओटीपी फिल करना होगा। जैसे आप यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना ओटीपी फिल करना होगा। तो आपका जो ओटीपी है आपकी मेल आईडी पर भी आएगा और आपके फ़ोन नंबर पर भी आएगा। दोनों में से आप कोई भी ओटीपी यहाँ पर फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अपना ओटीपी फिल कर देता हूँ और उसके बाद यहाँ पर सबमिट बटन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके पास pan card apply करने के लिए pan card की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। अगर आपको यहाँ पर एक नया pan card apply करना है तो उसके लिए आपको जाना है यहाँ अप्लाई न्यू पैन पर और यहाँ पर आपको सबसे पहला ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा apply for new PAN 49A, यानी इस वाले फॉर्म को आपको फिलअप करना होगा। तो इस पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर फिजिकल एप्लीकेशन इंस्ट्रक्शन का एक ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पर आपको ओके बटन पर क्लिक करना है। ओके बटन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर दो मोड्स दिखाई देंगे, जिसमें आपसे पूछा जा रहा है कि आपको जो आपका pan card है वो फिजिकल मोड में चाहिए या फिर आपको डिजिटल मोड में चाहिए। तो हम यहाँ पर फिजिकल मोड के लिए अप्लाई करने वाले हैं, तो हम फिजिकल मोड को यहाँ पर सेलेक्ट रखेंगे। नीचे की तरफ आप जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपसे पूछा जा रहा है स्टेटस ऑफ द एप्लीकेंट. यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। अगर आप किसी कंपनी के लिए अप्लाई कर रहे हैं या फिर किसी इंडिविजुअल पर्सन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आप अपनी सुविधा अनुसार उस ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम एक पर्सन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो इसलिए हम यहाँ पर इंडिविजुअल को सेलेक्ट करेंगे। इंडिविजुअल को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक और नोटिफिकेशन यहाँ पर दिखाई देगी कि क्या आप एनआरआई कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं। यहाँ पर आपसे दो ऑप्शन है, येस या नो। तो यहाँ पर हम इंडिया के ही रहने वाले हैं तो इसलिए हम यहाँ पर नो पर क्लिक करेंगे।
नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं pan card मोड आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि यहाँ पर आपको पहले वाले ऑप्शन को टिक करना है, जिसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है both physical PAN card and e PAN. इस पर टिक करने का आपका जो बेनिफिट होगा वो ये होगा कि आपके घर पर जो कार्ड है वो डिलीवर होगा, इसके साथ साथ आपकी ईमेल आईडी पर भी आपका pan card भेज दिया जाएगा। तो इसमें सबसे पहला ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है। लेकिन अगर आप दूसरे वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि e PAN only, no physical PAN card will be dispatch, यानी आपको केवल ई पैन रिसीव होगा आपकी मेल आईडी पर, इसमें आपको कोई भी फिजिकल pan card डिस्पैच नहीं किया जाएगा। तो हम यहाँ पर सबसे पहले वाले ऑप्शन को यहाँ पर सेलेक्ट करते हुए सबमिट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। सबमिट बटन पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरीके का एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपके सामने एक reference number by default generate हो जाएगा। तो फिलहाल आप चाहें तो इस रेफरेंस नंबर को कॉपी करके रख सकते हैं और उसके बाद यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक कर सकते हैं। ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर ये फॉर्म खुलकर आ जाएगा और यहाँ पर आपको टाइटल पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है कि आप किसके लिए अपने pan card को अप्लाई कर रहे हैं। अगर आप कोई लेडीज़ के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आप श्रीमती का यूज़ करेंगे। अगर आप किसी ऐसी लड़की का अप्लाई कर रहे हैं जिसकी उम्र 18 साल से ऊपर है या फिर 18 साल की है तो उस केस में आपको श्री सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले यहाँ पर आपको लास्ट नेम फिल करना होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं पहले से ही हमने एक फॉर्म फिल कर रखा है जिसका यहाँ पर नोटिफिकेशन आपको दिखाई दे रहा है। तो हम यहाँ पर लास्ट नेम फिल कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको अपना फर्स्ट नेम फिल करना है, तो यहाँ पर हम फर्स्ट नेम फिल कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर फर्स्ट नेम फिल करेंगे और यहाँ पर लास्ट नेम फिल करेंगे और जैसे हम यहाँ पर बाहर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं नेम ऑन कार्ड यहाँ पर आपको दिखाई देगा, यानी कि आपके कार्ड पर ये नाम छपकर आने वाला है शोएब खान। इसके बाद आप देख सकते हैं नीचे की तरफ आपसे पूछा जा रहा है कि क्या इसके अलावा आपका कोई और भी नाम है, तो यहाँ पर आप इसे येस या नो पर क्लिक कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर नो को सिलेक्ट करते हुए आगे बढ़ेंगे। जेंडर को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर हम मेल सेलेक्ट करते हुए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर हम इसकी डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे, तो हम फटाफट यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ को फिल कर देते हैं। तो यहाँ पर हमने डेट ऑफ बर्थ फिल कर दी है। इसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं एड्रेस ऑफ कम्युनिकेशन का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पर हम एड्रेस ऑफ कम्युनिकेशन में यहाँ पर रेजिडेंस को सेलेक्ट करेंगे, यानी आप यहाँ पर चाहें तो अपने ऑफिस का एड्रेस भी दे सकते हैं। तो यहाँ पर हम अपने रेजिडेंस को सेलेक्ट करते हुए आगे बढ़ेंगे। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर रेजिडेंस स्टेट आपसे पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर क्लिक करके अपने घर का जो भी स्टेट है, यानी आपका जो भी रेजिडेंस है वो किस स्टेट में है उसको आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। तो हम यहाँ से दिल्ली को सिलेक्ट करते हुए आगे बढ़ेंगे। इसके बाद आप देख सकते हैं ऑफिस स्टेट है, तो यहाँ पर हमने ऑफिस को सेलेक्ट नहीं किया है, इसलिए इनमें से किसी भी ऑप्शन को आपको सेलेक्ट नहीं करना है, ना ही ऑफिस स्टेट को और ना ही यहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव स्टेट को। तो दोनों ही ऑप्शन को यहाँ पर हम छोड़ देंगे। इसके बाद हम नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर उस पर्सन का आधार कार्ड नंबर हमें फिल करना होगा जिसका हम यहाँ पर pan card बना रहे हैं। तो हम फटाफट यहाँ पर आधार कार्ड नंबर फिल कर लेते हैं। तो दोस्तों आधार कार्ड नंबर फिल करने के बाद जैसे ही आप बाहर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपसे फिर से री एंटर आधार नंबर का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पर आपको फिर से आधार कार्ड नंबर फिल करना होगा, तो हम यहाँ पर फिर से आधार कार्ड नंबर फिल कर लेते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपसे पूछा जा रहा है name as per Aadhaar एनरोलमेंट आईडी, यानी आपके आधार कार्ड पर क्या नाम है वो नाम आपको यहाँ पर फिल करना होगा। तो हमारे केस में सेम नाम है तो हम यहाँ पर सोहेब खान लिखेंगे। इतना करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट स्टेप पर जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको अपने डॉक्यूमेंट्स एंड पेमेंट्स का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पर सबसे पहले हम यहाँ पर डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपसे सबसे पहले पूछा जा रहा है कि आपको आइडेंटिटी प्रूफ में आप कौन सा डॉक्यूमेंट देना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको क्लिक करके आधार कार्ड को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपसे पूछा जा रहा है कि आप एड्रेस प्रूफ के लिए कौन सा डॉक्यूमेंट देना चाहते हैं, तो इसके लिए भी हम यहाँ पर अपने आधार कार्ड को ही सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद नीचे की तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ प्रूफ आपसे मांगा जा रहा है, तो यहाँ पर भी मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप यहाँ पर आधार कार्ड को सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर आप मेक पेमेंट पर क्लिक करिए। तो दोस्तों तीनों ही ऑप्शन में हमने यहाँ पर आधार कार्ड को सेलेक्ट कर लिया है। कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि डेट ऑफ बर्थ प्रूफ में वो आधार कार्ड को एक्सेप्ट ना करे, उसकी जगह पर आपको कोई और आईडी देनी पड़ सकती है, जैसे आपका बर्थ सर्टिफिकेट वगैरह। तो हम यहाँ पर मेक पेमेंट पर क्लिक करने वाले हैं। जैसे हम यहाँ पर मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर पेमेंट विंडो ओपन हो जाएगी और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी जो टोटल फीस है वो एक सौ सात रुपये, जो कि आपके कस्टमर के स्लिप पर आपको दिखाई देगी, लेकिन आपके वॉलेट में से केवल ninety seven point six six rupees ही डिडक्ट होगा। और यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड देना है, तो हम यहाँ पर फटाफट अपना पासवर्ड फिल कर लेते हैं। और पासवर्ड फिल करने के बाद यहाँ पर आपको वैलिडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप वैलिडेट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना वॉलेट पिन टाइप करना होगा, तो हम फटाफट अपना वॉलेट पिन यहाँ पर फिल कर लेते हैं और उसके बाद आपको पे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे हम यहाँ पर पे वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पेमेंट विंडो यहाँ पर सक्सेसफुली आगे बढ़ जाएगी और आपके सामने यहाँ पर दोबारा से फॉर्म ओपन हो जाएगा। और उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके सामने एक नोटिफिकेशन आएगा जिसमें आपको बताया जा रहा है कि आपका जो आधार कार्ड है वो मैच किया जा चुका है, जो कि आपके आधार कार्ड के साथ pan card को लिंक भी कर दिया गया है। अब यहाँ पर आपको सीधे यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको इंडिया ही रहने देना है। यहाँ पर आपको अपने कस्टमर का मोबाइल नंबर फिल करना होगा। एसटीडी कोड में आपको यहाँ पर नाइन वन लिखना होगा और यहाँ पर आपको कस्टमर की ईमेल आईडी फिल करनी है। तो हम यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल देते हैं और यहाँ पर ईमेल आईडी फिल कर देते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर मोबाइल नंबर फिल कर दिया है। इसके साथ ही साथ हमने यहाँ पर ईमेल आईडी को भी फिल कर दिया है। नीचे की तरफ आप आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी पेरेंट्स की डिटेल आपको यहाँ पर फिल करनी होगी। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आप जिस किसी का भी फॉर्म फिल कर रहे हैं अगर उनके सिंगल पेरेंट्स हैं तो यहाँ पर आपको इसे येस पर टिक करना है। हमारे केस में हम इसको नो पर टिक करेंगे। नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आपको लास्ट नेम फिल करना होगा उनके फादर का, जो कि आपके pan card पर प्रिंट होगा। नाम फिल करने के बाद हम नीचे की तरफ आएंगे। मदर्स नेम में आपको कोई भी डिटेल फिल करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर आपको सबसे पहला ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा फादर्स नेम का। अगर आप यहाँ पर फादर्स नेम को सेलेक्ट करेंगे तो उनके pan card पर उनके फादर का नाम प्रिंट होगा। इसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप पर यहाँ पर क्लिक करना है। नेक्स्ट स्टेप पर जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कम्युनिकेशन डिटेल फिल करना होगा, यानी कि कंप्लीट पूरा एड्रेस यहाँ पर उनका फिल करना होगा। तो हम फटाफट यहाँ पर एड्रेस को फिल कर लेते हैं और यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पर हम नॉर्थ दिल्ली को सेलेक्ट करते हुए आगे बढ़ेंगे।
इसके बाद यहाँ पर आपको अपने एरिया का पिन कोड डाल देना है। नीचे की तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ऑफिस एड्रेस फिल करने का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर हम ऑफिस एड्रेस फिल नहीं करेंगे क्योंकि हमने यहाँ पर ऑफिस का कोई भी एड्रेस नहीं दिया था। नीचे की तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है सोर्स ऑफ इनकम, यानी आप जिस पर्सन का pan card बना रहे हैं उसका इनकम सोर्स क्या है। यहाँ से आप अपनी सुविधा अनुसार जो भी ऑप्शन सेलेक्ट करना चाहें कर सकते हैं। मैं यहाँ पर नो इनकम को सेलेक्ट करके यहाँ पर ओके पर क्लिक करूँगा। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर यहाँ पर क्लिक करूँगा। जैसे मैं यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके सामने यहाँ पर एओ कोड डिटेल यहाँ पर बाय डिफॉल्ट फिल हो जाएगा। इसमें आपको कोई भी डिटेल्स फिल करने की जरूरत नहीं है। नीचे की तरफ आप आइए, नीचे की तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पर आपसे रिप्रेजेंटेटिव एड्रेस आपसे मांगा जा रहा है, जो कि हमने यहाँ पर सेलेक्ट नहीं किया था, तो इसमें हमें कुछ भी ऑप्शन फिल करने की जरूरत नहीं है। नीचे की तरफ आपको सेलेक्ट कैपेसिटी को सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर सबसे पहले ऑप्शन को आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर वेरीफायर नेम आपको दिखाई देगा। जिस पर्सन का यहाँ पर हम pan card बना रहे हैं उसका नाम आपको यहाँ पर दिखाई देगा। वेरिफिकेशन प्लेस के अंदर यहाँ पर आपको अपना स्टेट टाइप कर देना है, जैसे हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं दिल्ली, और दिल्ली टाइप करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करना है। नेक्स्ट स्टेप पर जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके यहाँ पर डॉक्यूमेंटेशंस आपको दिखाई दे रहे हैं कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर अपलोड करने हैं। तो तीनों में ही हमने यहाँ पर आधार कार्ड को सिलेक्ट किया था और वही तीनों डॉक्यूमेंट्स हमें यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, तो हम केवल आधार कार्ड यहाँ पर अपलोड करेंगे। साथ ही यहाँ पर हमें फॉर्म और एक फ़ोटो भी अपलोड करना होगा, तो उसके बारे में मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। यहाँ इतना कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर आपको सबमिट का ऑप्शन दिखाई देगा। अगर आप चाहें तो यहाँ से बैक जा करके अपने फॉर्म की पूरी डिटेल्स वापस से चेक कर सकते हैं। नीचे की तरफ आप देख सकते हैं आपका स्कैनिंग स्पेसिफिकेशन भी आपसे बताया जा रहा है कि यहाँ पर आपके फोटो का और आपके सिग्नेचर का क्या साइज होना चाहिए, वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आपको केवल सबमिट वाले बटन पर यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन दिखाई देगी। इस इन्फॉर्मेशन को आपको प्रिंट कर लेना है। तो हम यहाँ पर इसे प्रिंट कर लेते हैं। कंट्रोल पी की कमांड देंगे और यहाँ से अपने प्रिंटर को सेलेक्ट करते हुए इस प्रिंट की हमें दो कॉपी यहाँ से निकालनी है, जिसमें से एक जो कॉपी होती है वो आपको कस्टमर को देनी है और एक कॉपी आपको अपने पास रखनी है। तो यहाँ पर हम इसके दो प्रिंट को यहाँ पर निकाल लेते हैं। तो दोस्तों इसके बाद आप देख सकते हैं नीचे की तरफ आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा डाउनलोड पीडीएफ फॉर्म का। यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने जो भी हमने फॉर्म फिल किया है उसकी एक पीडीएफ आपको दिखाई देगी, यानी पीडीएफ आपको प्रिंट करनी होगी, जिसमें आपको दो फोटोग्राफ्स लगा करके कस्टमर के यहाँ पर सिग्नेचर कराने होंगे और उसके बाद उसे वापस से यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने कुछ इस तरीके का एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर डाउनलोड होगा, जिस पर हमें कस्टमर्स की दो फोटोग्राफ्स यहाँ पर लगानी होगी। पहली फ़ोटो आपकी यहाँ पर लगेगी और दूसरी फ़ोटो आपकी यहाँ पर, यानी दोनों ही फ़ोटो आपको यहाँ लगानी है। और पहले वाला जो आपको फ़ोटो दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्रॉस सिग्नेचर करवाना है कस्टमर का, जिसमें आधा सिग्नेचर फॉर्म पर होना चाहिए और आधा सिग्नेचर फोटोग्राफ पे आना चाहिए। उसी तरीके से यहाँ पर आपको ये फोटोग्राफ लगानी है, बट इस पर आपको सिग्नेचर नहीं करवाना है, आपको इस बॉक्स पे यहाँ पर सिग्नेचर कराना होगा।
इसके जस्ट नीचे की तरफ आप जाएंगे तो सबसे लास्ट वाले फॉर्म में आपको यहाँ पर सिग्नेचर कराना होगा अपने कस्टमर का और उसके बाद इस फॉर्म को स्कैन करके आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो मैं आपको ये पूरा का पूरा प्रोसेस करके दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर जो फॉर्म को डाउनलोड किया था उसके ऊपर यहाँ पर फोटो लगा करके सिग्नेचर करवा करके यहाँ पर इसे स्कैन कर लिया है और उसके बाद हमने एक आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी यहाँ पर निकलवा करके उस आधार कार्ड पर भी यहाँ पर सिग्नेचर करवा ली है कस्टमर की। अब हमें इसको एक पीडीएफ में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको जाना है गूगल पर। गूगल पर आने के बाद यहाँ पर आपको टाइप करना है I love PDF. इस वाले ऑप्शन को आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। यहाँ पर सबसे पहली वेबसाइट जो आपको दिखाई देगी इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जाना है कन्वर्ट पीडीएफ पर और यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है जेपीजी टू पीडीएफ। इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सेलेक्ट जेपीजी इमेज पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको वो तीनों फाइल यहाँ पर सेलेक्ट कर लेनी है। जैसे इन तीनों फाइल को मैंने यहाँ पर सेलेक्ट किया और यहाँ से इसे ओपन कर दिया। ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं हमारी तीनों फाइल्स यहाँ पर दिखाई दे जाएंगी। आप चाहें तो किसी को लेफ्ट या राइट एडजस्ट यहाँ पर कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा जिस सीक्वेंस में मैंने इस डॉक्यूमेंट को लगाया है आपको उसी सीक्वेंस में डॉक्यूमेंट को लगा करके यहाँ पर पीडीएफ को कन्वर्ट करना है। तो जैसे मान लीजिए हमने जो सबसे पहला वाला फॉर्म है उसे पहले नंबर पर रखा है, उसके बाद का जो दूसरा फॉर्म है उसे दूसरे नंबर पर और आधार कार्ड यानी डॉक्यूमेंट को हमने तीसरे नंबर पर रखा है। इसके बाद आपको यहाँ पर कन्वर्ट टू पीडीएफ पर क्लिक कर देना है। कन्वर्ट टू पीडीएफ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको डाउनलोड पीडीएफ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप डाउनलोड पीडीएफ पर क्लिक करेंगे तो आपकी पीडीएफ फाइल यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी और इसके बाद अब आपको इस पीडीएफ को अपलोड करना है। तो अपलोड कैसे किया जाता है आइए जानते हैं। तो दोस्तों डॉक्यूमेंट को अपलोड करने के लिए आपको इसी सेक्शन पर वापस से आना है अप्लाई न्यू पर, और उसके जस्ट नीचे आप देख सकते हैं आपको दिखाई देगा डॉक्यूमेंट्स के अंदर अपलोड डॉक्यूमेंट का एक ऑप्शन। इस पर जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं अभी हमारा सीजन यहाँ पर इनवैलिड हो गया, यानी सीजन एक्सपायर हो गया। तो इसके लिए आपको वापस से लॉगिन करना पड़ेगा। तो हम यहाँ से इसे क्लोज करते हुए वापस से डिजिटल सेवा पोर्टल पर आते हैं और यहाँ पर वापस से हम टाइप करेंगे pan card और यहाँ पर फर्स्ट वाले ऑप्शन को वापस से सिलेक्ट करेंगे। यहाँ से क्लिक here पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको अपनी लॉगिन आईडी, पासवर्ड और कैप्चा फिल करके इसे लॉगिन कर लेना है। साइन इन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने फिर से यहाँ पर ओटीपी का ऑप्शन आ जाएगा, यानी बिना ओटीपी डाले आप pan card को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। जिस एजेंट के नाम पर ये CSC आईडी है उसी की मेल आईडी पर और उसी के मोबाइल नंबर पर ये ओटीपी भेजा जाता है। तो यहाँ पर हम ओके करके अपनी ओटीपी को वापस से फिल करेंगे और उसके बाद यहाँ पर सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। सबमिट बटन पर जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको वापस से जाना है अप्लाई न्यू वाले ऑप्शन पर और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको अपलोड डॉक्यूमेंट का ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देगा अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड करने का। यहाँ पर आपको दो तरह के ऑप्शन मिलते हैं डॉक्यूमेंट को अपलोड करने के। अगर आप यहाँ पर पहले वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको pan card का जो फॉर्म है, जो पीडीएफ हमने यहाँ पर डाउनलोड किया था, उसको आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। पिक्चर यहाँ पर अपलोड करनी होगी और सिग्नेचर आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा साइज में प्रॉपर सेटअप करके।
इसके अलावा अगर आप इसे शॉर्टकट तरीके से अपलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप क्रॉप एंड अपलोड वाले ऑप्शन पर जाएंगे। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर एक विंडो ओपन हो जाएगी और यहाँ पर जो हमने पीडीएफ फाइल बनाई थी उस पीडीएफ फाइल को हम यहाँ पर सेलेक्ट करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम ब्राउज वाले ऑप्शन पर जाएंगे और यहाँ से अपनी पीडीएफ फाइल को वापस से सेलेक्ट करेंगे। तो डाउनलोड वाले सेक्शन में जाकर के हम अपनी पीडीएफ को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से ओपन करेंगे। जैसे हम यहाँ पर ओपन पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आपको अपलोड पीडीएफ फाइल पर क्लिक कर देना है। जैसे आप अपलोड पीडीएफ फाइल पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके नीचे की तरफ आपको वो तीनों की तीनों जो भी हमने डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर अपलोड किए थे वो यहाँ पर आपको नीचे दिखाई दे जाएंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने जो पीडीएफ फाइल बनाई थी वो पीडीएफ फाइल आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है अलग अलग पेजेस में। तो हमने यहाँ पर पहले वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है क्योंकि हमें यहाँ से इमेज को क्रॉप करना है। नीचे की तरफ आप जाएंगे तो आपको यहाँ पर इमेज दिखाई देगी। क्रॉप करने के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि यहाँ से आप पहले वाली इमेज को ना लेते हुए दूसरी वाली इमेज को यहाँ से क्रॉप करेंगे, क्योंकि पहले वाली इमेज में आप देख सकते हैं यहाँ पर सिग्नेचर भी आपको दिखाई देगा। तो हम यहाँ पर दूसरे वाली फोटो को यहाँ पर क्रॉप करने वाले हैं, तो इसके लिए आपको यहाँ पर इसे सिलेक्ट करना है, इस तरीके से अपने माउस से ड्रैग कर लेना है और फोटो को अपने हिसाब से यहाँ पर सेटअप कर लेना है। इसके बाद बीच में आपको दिखाई देगा क्रॉप इमेज का एक ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो आप देख सकते हैं आपकी फोटो यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगी। इसी तरीके से आपको यहाँ से सिग्नेचर को भी कॉपी कर लेना है। तो फॉर्म सेकंड पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं इसके नीचे यहाँ पर आपको सिग्नेचर दिखाई देगा। तीनों ही फॉर्म में जहाँ पर भी सिग्नेचर आपको क्लियर दिखाई दे वहाँ से आप इसे क्रॉप कर सकते हैं। तो यहाँ से हम सिग्नेचर को सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर क्रॉप करेंगे। सिग्नेचर को सिलेक्ट करके हमने यहाँ पर क्रॉप इमेज पर क्लिक करना है। क्रॉप इमेज पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं इमेज और सिग्नेचर दोनों ही यहाँ पर क्रॉप होकर के आपको दिखाई दे जाएंगे। अब आपको केवल इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है, यानी इमेज को उठा करके आपको यहाँ पर इमेज वाले सेक्शन में छोड़ना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इमेज यहाँ पर बाय डिफॉल्ट एडजस्ट हो जाएगी। उसी तरीके से आपको सिग्नेचर को यहाँ पर ड्रैग करके सिग्नेचर वाले ऑप्शन पर यहाँ पर छोड़ देना है। तो यहाँ पर आपको कोई भी साइज वगैरह सेट करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आप डायरेक्टली अपने फॉर्म से ही सिग्नेचर को और फोटो को यहाँ पर क्रॉप करके आसानी से इसे अपलोड कर सकते हैं। अब आपको कुछ नहीं करना, आपको सीधे यहाँ पर अपलोड पिक्चर एंड सिग्नेचर पर सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन दिखाई देगा वेल डन का, और यहाँ पर आपको बताया जाएगा कि आपका जो डॉक्यूमेंट है वो सक्सेसफुली यहाँ पर अपलोड कर दिया गया है। आपके pan card पर जो नाम प्रिंट होगा वो भी आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप CSC के माध्यम से pan card apply कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।